नुश्कार महों प्रकास्तिवारी और आप देख रहें इंडिया टाइम्स न्यूज अजनसी हम इस समय जो है पहुचे हुए हैं एक विशिष्ट व्यक्ति के पास जो यूपी की राजनीती में कहीं ने कहीं ने कहीं जहां उनका नाम है नीरजभूरा जो भाजपा भारतिया जनता पार्टी से विधायक हैं लखनौ से सर आपका बहुत-बहुत स्वागत है सर आपके पास सेवा हॉस्पिटल के नाम से लखनौ में जो है अस्पतायल है और यह बताईए कि आपने अपने बिधानसवा में लगभग जो है काफी लोग के बीच में आपकी लोग प्रियतासर बहुत-बहुत है यहां पर जो है बच्चा-बच्चा और बड़ा-बड़ से रहते हैं आप यह बताईए सर कि अस्पताल के माध्यम से आपने विधानसवा की कैसे मदद की या कितने की वेंटिलेटर और ऑक्सिजन की इतनी प्रॉब्लम साई कोविट के दौरान उनको आपने कैसे पूरा किया देखे कोरोना का संक्रमड मार्च में प्रार्म भुग थी तो उसमें विशेश रूप से ऑक्सिजन की आवशक्ता पड़ी मेरा ये मानना है कि सौ में नब्बे पर्सेंट लोग तो स्वयम अपने घर पर इलाज कराके स्वस्थुए हैं दस पर्सेंट लोग ऐसे थे जो लोगों को ऑक्सिजन की आवशक्ता हुई और उस दस पर्सेंट में एक साथ-एक में समय ऐसा आया जब अस्पतालों में बैड़की कमी होने लगी और ऑक्सिजन की भी थोड़ी प्रचुन मात्रा में कमी हुई थी एक समय में तो वो समय संकटकाल का सबसे खराब समय था और उसके बाद दीरे दीरे फिर वो भी इस्तिती सामाने हुई सरकार ने ततकाल प्रयास किया और देश के बड़े बड़े ऑक्सिजन सप्लाइट्स के माध्यम से लखनों के अंदर ऑक्सिजन आपूर्ती की गई आपको संग्यान में है कि ट्रेन के माध्यम से यहाँ पर लिक्विड ऑक्सिजन आई और उसके बाद वेवस्ता को दुरुस्त किया गया यह जो संकट आया इसमें एक विशेश कारण था कारण यह था कि जब इस बार लोगों को यह एहसास हुआ कि दूसरी लहर में ऑक्सिजन की आवशक्ता पड़ेगी तो लोगों ने बजार से जो लोग थोड़ा सा संपन वर्ग के थे उन लोगों ने बजार से ऑक्सिजन सिलेंडर खरीद लिए और अपने घर में बीमार हो या ना हो दो-दो cylinders हमने अपने घर पर store करने शुरू करती है कि oxygen मंगा के रखी लो पतानी किस्समें oxygen की जवरत पढ़ जाएगी तो जो एक normal tendency होती है जो oxygen cylinders की आपूरती होती है जो सथा के अंतरगत जितने cylinders बजार में चल रहे होते है अचाना का अगर 50% सिलिंडर पजार से गायब हो जाएं तो निश्चित रूप से वह असमानी इस्तिती पैदा हो जाएगी तो वही कारण बना ऑक्सिजन सिलिंडर की कमी का शुरू में ऑक्सिजन की प्लांटों पे भी कमी हुई उसकी आपूर्ती प्रारम हुई और फिर सुचारूरूप से वो चालू हो गई तो उस पूरे कुरोना के काल में लोगों ने मेरे से संपर किया मैंने उनसे हर एक के फोन को एटेंड किया चाहे मैं संक्रमित था उस समय चाहे संक्रमा ठीक स्वस्त होने के बाद भी हर एक के फोन को एटेंड किया मैंने और उसके बाद जहां संभव हुआ उनको भरती कराने का लिए मैंने प्रयास किया कि वो भरती हो जाएं स्वस्त हो जाएं एक समस्या मेरे स्वयम के स्पताल में यह है कि मेरे स्वयम का स्पताल जो है वो गुर्दों का स्पताल है गुर्दे रोगों के और इसलिए वो ने ने किड्नी के पेशेंट्स यहां पर डायलेसिस पर होते हैं इसलिए उसको कोविड अस्पताल नहीं बनाया जा पा रहा था क्योंकि कोविड अस्पताल बनाने में एक यह सबसे बड़ा संकट है जी हर जेगें पर कन्वर्ट भी किय जा रहा था सरकार के द्वारा भी लेकिन जैसे हमारे यहां पच्छिस रोगी ऐसे हैं जो प्रते एक दिन डायलेसिस पर होते हैं तो यदि वो कोविड अस्पताल बन जाता तो वो पच्छिस विक्ती डायलेसिस जिनकी रोज हो रही है वो बंद हो जाती तो मिर्ति हो जात है जहां पर डायलेसिस भी होती है और अन्य बिबारियां भी देखी जाती है तो जो पेशेंट्स का हम भर्षपूर मदद कर सकते थे वो हमने करने का प्रयास किया और लोगों को भरती कराने का प्रयास किया फिर मेरा एक प्रयास सबसे बड़ा हुआ जो मैंने आप से पहले बताया नबे परसेंट लोग घरों पर स्वस्थ हुए तो मैंने अपने कार्यकरताओं के माध्यम से स्वयमसिवकों के माध्यम से गली गली में जिन घरों में दवाईयों की अवशक्ता थी हाला कि उत्तरप्रदेश की सरकार के माध्यम से भी दवा पहुँचाई जा रही ओली लेकिन ऐसे तमाम रोगी थे जो मुझे मिले मेरे संपर्क में आए जिन्नोंने एक वज़य थी कि उन्न ने टेस्ट नहीं कराया था कई लोगकों से मेने जब फोन पर बात के उन्होंने कहा साइब है तो बखार लेकिन हमने टेस्ट पर नहीं कराया है हम घर पर अपने निशुल्ग दवा का पैकेट पहुचाने का दाम दिया अच्छा सर ये बताइए कि आपके विधानसवा में जो है अभी जानकेपुरा में भी एक मुद्दा आया था बीच में जब कुरोना का बहुत तगड़ा जो है लैर था तो उसमें आया कि जो ऑक्सिजन की जो काफी कमिया ही तो यहां पर जो है कई ऐसे लोग पकड़े गए जिन्होंने ब्लैक भारी मातरा में कर रखे थे काफी ज़्यादा सिलेंडर्स वहां से बरामद होए तो जैसे आपने बोला है कि कुछ लोगों ने श्टोर कर लिया तो सर श्टोर कर लिया या फिर ऐसे जमक हो रही वाला हुआ और उस पर क्या कारवाई यह यह भी विशह है जो श्टोर करने वाली लोग तो एक वो थे जो लोग संपने थे और अपनी सुरक्षा में घर में सिलिंडर रख रहे थे एक या दो ले लिया लेकिन ये काला बजारी वाले लोग भी आए जानकी पुरम में पुलिस ने सक्त कारवाई किया उनके उपर और जहां कहीं भी काला बजारी करने वाले लोग थे आपने देखा है कि सरकार ने पूरी मुस्तैदी के साथ उन सब को पकड़ा है और उनको जेल भेजने का काम हुआ है और उप्युक्त उनके उपर कानूनी कारवाई हो रही है यहीं नहीं जिन लोगों ने इंजेक्शन रम डिसीवर भी ब्लेक मार्केटिंग कर रहे थे उनके साथ भी कारवाई हुई है तो काला बजारी किसी भी हालत में बरदास नहीं की जा सकती है और अब ये प्रयास है कि यदि तीसरी लहर आती है तो उसके पहले आपको मालूम है कि उत्तरप्रदेश सरकार लगभग उत्तरप्रदेश में 400 प्लांट ऑक्सीजन के लगा रही है और मेरी विदानसवा में दो अस्पताल आते हैं एक अली गंज में बीमसी और दूसरा ठाकुर गंज का राजिगी सही उतिचकित साल है दोनों अस्पतालों में ऑक्सीजन के प्लांट लग रहे हैं सर डेटा प्लस से निपटने के लिए जो की बताया जा रहा है कि बिल्कुल मौत के दर्वाजे तक हेच ले जाएगी यह सब तो बिल्कुल नॉर्मल था तो सर ऑक्सीजन प्लांट जो आप बता रहे हैं कि सरकार इस पर काम कर रहे हैं तो यह कब तक पूरा हो जाएगा जिससे कि अगर वह संभावना जो है अगर आती है तो ऑक्सीजन की में आपूर्ती में कभी कमी ना हो सर आपने बीच में अभी बात की थी LPG की कि पदानमंत्री जी ने घर घरों में रसोई के लिए दिया और महिलाओं को धुए से और जो आम चूले जला करके बचारी जो गर्मियों परिशान होती थी कई तरी की मूल भूत दिक्कते होती थी उसको जो उन्होंने सुधार किय कहीं न कहीं तक सर मूल भूत सेवाओं पर अगर हमाएं तो ये बहुत ही विपच्छ का बहुत तगड़ा अरोप है कि आपने गैस तो दिया लेकिन सर गाड़ी लोग खरीद लेते लेकिन पट्रोल लराना बहुत मुश्किल होता ने क्योंकि इतना महंग है सर उनको बोलते अब शक्ता नहीं है तिवारी जी अभी कल का आकड़ा मैं पूछ रहा था एक शोरूम ओनर से पूछ रहा था मैंने कहा मंदी का दौर चल रहा है आजकल तो आपकी गाड़ियां नहीं भी करेंगे तो उन्होंने का भाईया गाड़ी बिक्चिने की बात कर रहे हैं डबल इ इतनी ज्यादा डिमांड में हैं कि हम गाड़ी की आपूरती नहीं कर पा रहे हैं सडक पर पिछले चार साल में ट्रैफिक बढ़ गया है गाड़ियों की संख्या बढ़ गई है जिसके पास एक गाड़ी थी वो दो गाड़ी पे आ गया जिसके पास दो पहिया था वो चार पहिया पे आ गया है तो अगर लोग गाड़ी खरीद रहे हैं गाड़ी सडक पर चल इस बात से ले रहे हैं कि याता यात आज भी लखनव में आप देख रहे हैं शाम को टाइम अभी कोरोना खतम हुआ है कोरोना के समय तो सब कर्फ्यू जैसा महल था लेकिन खतम हुआ तो अंकेत इस बात का है कि इसका मतलब प्रधान मंत्री जी ने मानी मुख्य मंत्री जी ने लोगों की जेबों को मजबूत करने का काम किया है कि वो गाड़ी में तेल भरवाने में संकोच नहीं कर रहे हैं और गाड़ी चल रही है सर मजबूत किया है लेकिन यहां पर तो भी पच्छाप क्या रोप लगा रही है कि दो लाक रोजगार देखने हैं दो करोण नौकरियां देने की बात क्या करके और प्रधान मंत्री जी चुनाओं देखने लगते हैं बंगाल का एलेक्शन आम चुनाओं देखने लगते है मैं पंचाए चुनाओन के लिए कराना जयरूरी था अब बताईए सर की उकेरें रोजगार बात रहरें कि अपनी सरकार बनाने मेलगें कि अपनी चिनता है सरकार को उत्तरप्रदेश सरकार को अपनी चिनता है touchingた प्रदान मंत्री जी ने प्रारब किया और मैं समस्ता हूं उत्तर प्रदेश में अगर आप पिछली सरकारों की तुलना करेंगे तो सरवाधिक रोजकार हमारे इस योगी सरकार में प्लोगों को मिला है दूसरा विशय जो यह है पंचाय चुनाव आपने छेड़ा था यह एक लोगतांतरिक प्रक्रिया है पंचाय चुनाव ड्यू थे लेकिन कोरोना का कहर आ गया माननी उचन आएले के पास हमारी सरकार गई कि कोरोना इस समय अपने पैर पसार रहा है क्या इसको स्थगित किया जा सकता है तो माननी उचन आएले ने इस पश्ट निर्देशित किया कि भाई कोरोना के प्रोटोकॉल का पालन करें और चुनाव कराएं तो सरकार की मचबूरी थी कि उसको कोरोना का प्रोटोकाल फॉलो करके चुनाव कराए तो उसलिए चुनाव कराए गए और मननी उचने आले का निर्देश था सरकार तो चाहती थी कि एक बार इकरी स्थागित हो सकता है लेकिन ये वो लोकतांत्रिक प्रक्रिया है उसकाम को पालन किया गया सर आपको छोड़ करके जाने का तो मन नहीं करता है लेकिन इसलिए हम एक क्वेश्चन थोड़ा सा प्लस करके अंतिमी सवाल में हम पोच लेते हैं सर नीजी करन का जो है क्या उत्देश से है जैसे लोग विपच्छ जो है और ले करके जो बहुत तगड़े आउरोप लगा र देगी तो यह तो गुलाम बनाने का काम करें इस्ट इंडिया कंपनी की तरह सर यह अंतिम सवाल है लेकिन बड़ा है हम सवाल है सर इस्ट इंडिया कंपनी विदेशी कंपनी थी और यहां पर कोई भी पब्लिक सेक्टर जो बारस सरकार की उपक्रम है उसमें अगर नीजी चेत्र को वेवस्ता के द्रिश्टी से कहीं खुला आमंत्रन हो रहा है या उसको जोड़ा जा रहा है तो उसके पीछे उद्देश्य प्रतिस्परधा का और बहतर सेवाओं का होता है आपने देखा होगा दिली में भी मेट्रों की सेवाई चल रही थी तो रेलवे स्टेश नहीं हो गई उसका मेंटेनेंस वो करेंगे रेलवे स्टेशन का मेंटेनेंस करेंगे और वो उस रेलवे स्टेशन पर अपना नाम भी साथ में जोड़ेंगे उससे बहतर सेवाई मिले लोगों को आज अगर चौदरी चरण सिंग एरपोर्ट लखनव को प्राइवेट हो गया है वो बैवस्ता की दरिश्टी से खाली उसकी देखरेक और रखरकाओ के लिए उसको मेंटेनेंस मिला है तो रखरकाओ और मालिकाना हक में अंतर होता है मालिक सरकार है सरकार ही रहेगी लेकिन मेंटेनेंस बहतर हो जाए इस दरिश्टी से सरकार अपनी सर्विस इं पास रखती तो अगर सर्विस इंडस्ट्री में हम लोग क्या कहते हैं प्राइविट सेक्टर को भी जोड़ेंगे आप कुछ जानते हैं कि अगर एक कारियाला है उस कारियाले की देख रहें कि अगर आप निजी हांतों में सौंपते हैं साफ सफाई की तो वहां पर अच्छी जोडने का काम हो रहा है उसमें कहीं किसी की ओनर्शिप नहीं होने जा रही ओनर्शिप सरकार की ही है जिन लोगों ने MOU साइन किये थे, उनकी समिक्षा की जाती है, उनकी समय समय पर कि किया कितने दिन में यूनिट शुरू हुई है और बड़े पैमाने पर इन्वेस्टर आया है, देखे सबसे बड़ी चीज जो है कि इससे पहले की सरकार में इन्वेस्टर यहां आने में संको करता था, क्योंकि उसे कानून विवस्था से लगता था, उसे लगता था, यहां पर कोई हमको किसी को हमें पैसे देने पड़ेंगे करेने के लिए, यहां पर काम करने के लिए, तो गवडाता था, इसकी जंगाने प्रांतों में चला जाता था, आज आपको मालू है कि बु माफिया राज खतम हो रहा है और कानून विवस्ता सुधर रही है तो मैं आपको बता दू अन्य प्रांतों के बड़े-बड़े उद्योग पती अब उत्तर प्रदेश की तरफ मुख अपना कर चुके हैं और यहां पर आकर वो अध्योगी की काईया लगाएं और बिपच्छ तो कह रही है कि मघमंत्री जी जो है अपना ब्यक्तिगत ही मामला सुलजाने में लगे हों जब सासरकार बनी फ्य कली अपनी दुश्मनी को खतम करने है और आपको तो मालूम थे खोई होर्ण है कि कोई एक आपका तो ये थे डॉक्टर नीरजबूरा बिधायक लखनू से जिन्हों ने बहुत ही बेबाकी से अपनी सफाई दी सरकार की प्रती जबाब दिया सरकार की तरफ से जो सफाई दी आशा करते हैं कि आपको जो है ये इंट्रिव्यू बहुत पसंद आएगा क्योंकि बहुत ह नीरजबूरा जी ये एक डॉक्टर के रूप में भी यहाँ पर है और ये जो है अपना इनका खुद का अस्पताल भी है जिससे जो ही अपनी बिधानसभा की लोगों की सेवाएं देते हैं बिधानसभा की लोगों को लगातार जो इनकी पूरी मदद की है मिलेंगे फिर से किसे ब्यक्ति विसेश में जो है किसी इस्पेसाल परसन से तपते के लिए दीज़े इजाज़त बहुत बहुत धन्यवाद